मेरे काम करने का सिद्धांत। विलियम वॉकर कहते हैं, अपने प्रिय पाठकों से मैं ये कहना चाहता हूँ कि मेरा मानना है कि मनुष्य के मन में सबसे बड़ी शक्ति होती है और इसका विचार ऊर्जा की सबसे बड़ी अभिव्यक्तियों में से एक है। मेरा मानना है कि जो व्यक्ति विचार की शक्ति का उपयोग करना जानता है वह जैसा चाहे स्वयं को वैसा बना सकता है। मेरा मानना है कि किसी का शरीर न केवल उसके मन के नियंत्रण में रह सकता है, बल्कि वह यह भी कि वो जो चाहे नकारात्मक सोच के स्थान पर सकारात्मक सोच की स्थिति, भाग्य या परिस्थितियों को बदल सकता है। वह कहते हैं, मैं जानता हूँ कि मैं कर सकता हूँ और मैं करूँगा कि सोच किसी व्यक्ति को ऐसी सफलता की ओर ले जाएगी जो मैं नहीं कर सकता कि मानसिकता पर अटके व्यक्ति को किसी चमत्कार के जैसा लगेगा। वो कहते हैं कि मेरा मानना है कि विचारों में वह शक्ति होती है, विचार वह चीज़ होते हैं और विचार जगत में आकर्षण का नियम किसी को उन चीज़ों तक ले जाएगा जिसकी उसे इच्छा होती है या वह जिससे डरता है। मैं काम को धकेलने के सिद्धांत को मानता हूँ। मैं जितना करता हूँ, मैं विश्वास करता हूँ, मैं उतना ही करता हूँ जितना मैं हूँ। मैं जानता हूँ कि वह व्यक्ति जो मन की शक्ति का लाभ उठाएगा और जो उस शक्ति को कर्म का रूप देगा, वह निश्चित रूप से उतने ही सफलता की ओर आगे बढ़ेगा जितना कि किसी कुशल धनुर्धर की कमान से निकला हुआ बाण। मैं मनुष्य के भाईचारे में विश्वास रखता हूँ। मैं दयालु होने में विश्वास रखता हूँ। मेरा मानना है कि सबको अपने काम से काम रखना चाहिए और बाकी सभी को भी यही विशेषाधिकार होना चाहिए और उन्हें ये विशेषाधिकार हमें देना चाहिए। मेरा मानना है कि हमें निंदा करने का कोई अधिकार नहीं है। पहला पत्थर वही मारे ना जिसने कभी पाप ना किया हो। मेरा मानना है कि जो नफरत करता है वह हत्यारा है, जो लालच करता है वह चोर है, जिसमें वासना है वह व्यभिचारी है, अर्थात अपराध का सार उसकी इच्छा में छुपा हुआ होता है। यह देखकर अपने अपने मन के अंदर झांकें और बाद में निंदा करें। मेरा मानना है कि बुराई कुछ नहीं और बल्कि एक अज्ञानता है।
मेरा मानना है कि सब कुछ जानने का अर्थ है सभी को क्षमा करना। मेरा मानना है कि मनुष्य में अच्छाई होती है। चलिए उस अच्छाई की अभिव्यक्ति से हम उसकी मदद करें। मैं पुरुष और स्त्री की संपूर्ण समानता में विश्वास रखता हूँ। कभी-कभी मुझे लगता है कि परिस्थितियाँ कुछ हद तक स्त्रियों के पक्ष में हैं। मैं संभोग की पवित्रता को मानता हूँ, लेकिन मैं यह भी मानता हूँ कि संभोग का प्रकटीकरण जितना आध्यात्मिक और मानसिक स्तर पर होता है, उतना ही शारीरिक स्तर पर भी। और मेरा मानना है कि जो पवित्र है उसके लिए सब कुछ पाक साफ है। मेरा मानना है कि मनुष्य अमर है, अर्थात सच्ची आत्मा वह भावना है जो मन और शरीर को अपने साधनों के रूप में इस्तेमाल करती है और अपनी अभिव्यक्ति को उन साधनों की उपयुक्तता के अनुसार करती है। मेरा मानना है कि मनुष्य तेजी से चेतना के नए धरातल पर बढ़ रहे हैं, जिसमें वह जैसा है वह अपने आप वैसा ही पाएगा। मैं हूँ को पहचानेगा, उसे जानेगा जो उसके भीतर है। मैं मानता हूँ कि हमारे अंदर एक असीम शक्ति होती है और वह सभी चीज़ों में होती है। मैं यह भी मानता हूँ कि भले ही आज हमें उस शक्ति की बेहद मामूली समझ है, फिर भी हम धीरे-धीरे उसे पूरी तरह समझने की दिशा में आगे बढ़ेंगे और उसे बहुत करीब से समझेंगे। यहाँ तक कि आज भी हमें उसके अस्तित्व की हल्की सी झलक दिखती है, परमात्मा के साथ एकत्व की वह पल भर की चेतना। मेरा मानना है कि सबसे बड़ी खुशी परमात्मा के प्रति उस विश्वास करने वाले बच्चे जैसी सोच रखना है, जिसे अपने माता-पिता के प्रेम पर थोड़ा भी संदेह नहीं होता, अपने विवेक पर संदेह नहीं होता, तथा वह अपने नन्हे हाथों को अपने माता-पिता के हाथों में रख देता है और कहता है, तुम मुझे आगे ले चलो। मेरा मानना है कि परमात्मा के प्रति उस शिशु का समान सच्चा विश्वास रखता है जो अपने छोटे से थके हुए सिर को अपनी माँ की छाती से चिपका देता है। वह लाड़ से पुचकारे जाने को भी उस शिशु के समान समझता होगा जिसे माँ अपने कलेजे से पूरी तरह चिपका लेती है। William Walker Atkinson. अब तक हमने जाना कि यह पुस्तक क्यों पढ़ें और लेखक अपने सिद्धांतों के बारे में हमें बताते हैं, उनकी सोच क्या है, वह क्या सोचते हैं, उनके अपने खुद के क्या मूल सिद्धांत हैं। इसके बाद भाग एक की शुरुआत होती है, जिसका शीर्षक है विचारों की दुनिया में आकर्षण का नियम।
एक महान नियम, विचार ऊर्जा की अभिव्यक्ति, विचार कंपन, प्रकाश और ताप के कंपन में अंतर केवल वेग का होता है। विचार तरंगों को दर्ज कर सकने वाला एकमात्र यंत्र मानव मस्तिष्क। टेलीपैथी के प्रयोग विचारों के आकर्षण के नियम को सत्यापित करता है। विचारों की दुनिया में समान भाव एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। मस्तिष्क का तार विहीन दूरसंचार नियमों द्वारा स्थापित एक ऊर्जा का क्षेत्र है। ब्रह्मांड नियम से चलता है। एक महान नियम। इसके स्वरूप अनेक हैं, पर सबका परम भाव एक है। हम कुछ स्वरूपों से तो परिचित हैं, पर बाकियों से बिल्कुल अनजान हैं। हर दिन हम कुछ नया सीख रहे हैं। धीरे धीरे पर्दा उठ रहा है। गुरुत्वाकर्षण के नियम पर तो हम ज्ञान दर्शाते हैं, पर विचारों की दुनिया के उतने ही अद्भुत स्वरूप आकर्षण के नियम को नज़रअंदाज कर देते हैं। हम नियम के उस स्वरूप से तो भली भांति परिचित हैं जो अणुओं को पास लाता है और उन्हें थाम कर रखता है, जिससे तत्व का निर्माण होता है। हम उस नियम को तो मानते हैं जिससे कोई वस्तु पृथ्वी की ओर आकर्षित होती है, जो घूमने वाली सारी दुनिया को थाम कर रखती है। पर हम उस नियम को नहीं देखना चाहते जो हमारी कामनाओं का भय आकर्षित करती हो, जिससे हमारा जीवन बनता या बिगड़ता है। जब हम यह देखेंगे कि विचार ऊर्जा का एक स्वरूप है, एक ऐसी शक्ति जिसका आकर्षण चुंबक की तरह है, तो हम उन कई चीज़ों के क्यों और कब को समझ जाएँगे जो हमारे लिए अभी तक अबूझ थी। कोई भी पढ़ाई अपने छात्र को उसके समय और संघर्षों का वैसा भुगतान नहीं करती है जैसा कि विचारों की दुनिया के नियम। सीधे शब्दों में आकर्षण के नियम की पढ़ाई करती है। जब हम कुछ सोचते हैं तो हवाई तत्वों का एक कंपन पैदा होता है, नहीं? जो कि उतना ही वास्तविक है जितना कि प्रकाश, ताप, विद्युत या चंबक का कंपन। यदि हमारी इंद्रियाँ कुछ महसूस नहीं कर पाती हैं तो इसका ये मतलब तो नहीं कि इनका अस्तित्व नहीं है। एक चुंबक में इतना शक्तिशाली स्पंदन होता है कि वह सौ किलो के लोहे के टुकड़े की ओर आकर्षित हो जाता है। फिर भी हम उस शक्ति को देख, सुन, सूंघ या चख नहीं पाते हैं, है ना? यह विचार तरंगे भी उसी तरह से सामान्य रूप में देखी, सुनी या महसूस नहीं की जा सकती। हालाँकि यह भी सच है कि मनोवैज्ञानिक प्रभाव के प्रति संवेदनशील लोगों के मामले में अभिलेख लिखे हुए हैं कि उन्होंने ऐसा महसूस किया, जिन्होंने शक्तिशाली विचार तरंगों को महसूस किया।
हम में से कई लोग इस बात को मानेंगे कि उन्होंने दूसरों की विचार तरंगों को महसूस किया, चाहे वे उनके साथ हों या कहीं दूर। टेलीपैथी और उस जैसी अन्य घटनाएँ कोरी कल्पना नहीं है। प्रकाश या ताप का कंपन तो विचारों के आगे बहुत ही क्षीण है। अंतर केवल उनके वेग का होता है। विज्ञान भी ऐतिहासिक काल से इन प्रश्न पर अद्भुत टिप्पणियाँ करता आ रहा है। विख्यात वैज्ञानिक प्रोफेसर एलिशा ग्रे अपनी पुस्तक द मिरेकल्स ऑफ नेचर में कहते हैं कि इस कयास में काफ़ी वजन है कि ऐसी कई ध्वनि और प्रकाश की तरंगें हैं जो हमारे कानों और आँखों से परे हैं। ब्रह्मांड में हमेशा गतिशील चालीस हजार से चार हजार ट्रिलियन प्रति सेकंड कंपन के बीच मौजूद अंधेरा और खामोशी तथा सात हजार ट्रिलियन प्रति सेकंड कंपन के बाद एक प्रकाशहीन अनंत इस कयास को बल देता है। एम एम विलियम्स अपनी रचना शॉर्ट चैटर्स इन साइंस में कहते हैं, एक बहुत तेज आवाज़ का एहसास करने वाली तरंगों और एक बेहद मखमली गर्मी का एहसास देने वाली तरंगों में कोई निर्धारित क्रम नहीं होता। इनके बीच एक खाली स्थान है जो इतना विशाल है कि उसमें ध्वनि और प्रकाश ताप का पूरा गतिशील विश्व समा जाए। इस बात को मानने का कोई कारण नहीं है कि गतिविधि की मध्यस्थता कर सकने वाला कोई तत्व नहीं है। लेखक कहते हैं कि मैंने उपयुक्त लोगों का जिक्र आपको विचार तरंगों के अस्तित्व का प्रमाण देने के लिए नहीं, बल्कि आपके मंथन मात्र के लिए किया है। इस विषय के कई अनुसंधान कर्मियों ने गत नामित प्रमाण को सत्यापित किया और थोड़ी सी मंत्रणा करने पर आप भी इसे अपने अनुभव में खरा पाएँगे। एक मनोवैज्ञानिक कथन हम बार बार सुनते हैं, विचार एक वस्तु है और इसका मतलब जाने बगैर ही हम इसे दोहराते चले जाते हैं। यदि हम इस कथन की वास्तविकता और उसके स्वाभाविक परिणामों की गहराई को समझेंगे तो हमें वे कई सारी बातें समझ में आ जाएँगी जो अब तक हमारे लिए अबूझ थीं। हम ऊर्जा के एक ही स्वरूप की उस अनोखी शक्ति, विचार की शक्ति का इस्तेमाल कर सकेंगे। जैसा कि मैंने कहा कि हम सोचते हैं तो कंपन की प्रक्रिया शुरू होती है। ये तरंगें उतनी ही वास्तविक हैं जितनी कि प्रकाश, ताप, ध्वनि या विद्युत की तरंगें होती हैं। और जब हम इन तरंगों की उत्पत्ति और कार्यशैली के नियमों को समझ जाएँगे, तब इनका भी वैसा ही इस्तेमाल अपने दैनिक जीवन में कर पाएँगे, जैसा कि हम ऊर्जा के बाकी स्वरूपों का किया करते हैं। हम इनको देख, सुन, माप या तोल तो नहीं सकते, पर इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं कि ये होते ही नहीं हैं। ऐसी ढेरों ध्वनि तरंगें हैं जो इंसानी कानों को नहीं सुनाई देती।
इनमें से कुछ का आभास तो अन्य जीव जंतुओं को होता है और बाकी मानव निर्मित यंत्रों पर दर्ज की जा सकती हैं। फिर भी इन यंत्रों पर दर्ज तरंगों और उस परिसीमा के बीच एक विशाल रिक्ति है, खाली स्थान है, जिसे इंसान का दिमाग समरूपता के आधार पर ध्वनि तरंगों और अन्य तरंगों के बीच की सीमा रेखा मानता है। इसके अलावा ऐसी प्रकाश किरणें भी मौजूद हैं जिन्हें इंसान की आँखें नहीं देख सकती। कुछ तरंगें तो उपकरणों पर दर्ज हो जाती हैं, जबकि कई तरंगें ऐसी भी हैं जिनके लिए कोई उपकरण ही नहीं बना। हालाँकि प्रतिवर्ष इसमें बेहतरी हो रही है और इस अनजान क्षेत्र का दायरा घटता जा रहा है। जैसे जैसे नए उपकरणों का आविष्कार हो रहा है, उन पर नई तरंगें दर्ज हो रही हैं। मगर ये तरंगें उन उपकरणों के आविष्कारों से पहले भी उतनी ही वास्तविक थीं जितनी कि आज हैं। जरा सोचिए, यदि हमारे पास चुंबक को नापने के लिए कोई साधन नहीं होता तो उनके अस्तित्व पर क्या हम सवाल उठा सकते थे क्योंकि हम उसे देख नहीं पाते या सुन नहीं पाते या माप नहीं सकते। फिर भी एक शक्तिशाली चुंबक सैकड़ों किलो के लोहे को आकर्षित करने के लिए अपनी तरंगें तो प्रेषित करता ही है, है ना? हर तरंग को मापने के लिए उसके ही प्रकार के उपकरण की ज़रूरत होती है। फिलहाल तो विचार तरंगों को दर्ज करने के लिए मानव मस्तिष्क ही एकमात्र उपकरण है। हालाँकि कई भविष्य दृष्टाओं का मानना है कि इस शताब्दी में वैज्ञानिक ऐसे उपकरणों का आविष्कार करने में सफल हो जाएँगे जो इस प्रकार की तरंगों को दर्ज कर सकेंगे। और आजकल के हालात को देखकर यह कहा जा सकता है कि आविष्कार किसी भी क्षण हो सकता है। मांग है और बेशक आपूर्ति भी होगी, मगर टेलीपैथी के प्रयोगों से जुड़े लोगों को उसके निष्कर्ष के बाद किसी प्रमाण की ज़रूरत नहीं होती है। हर वक्त हम अलग-अलग तीव्रता के विचार प्रेषित करते हैं और उसी के अनुसार परिणाम भी हासिल करते हैं। हमारी विचार तरंगें न सिर्फ हमें प्रभावित करती हैं बल्कि उनमें एक शक्ति होती है। हमारे प्रेम के विचार वैसे ही दूसरे विचारों को हमारी ओर आकर्षित करते हैं। परिस्थिति और परिवेश भी हमारे विचारों के सामंजस्य में होते हैं। क्रोध, ईर्ष्या, घृणा और द्वेष के विचार हमें वैसे ही कलुषित समूह के लोगों की ओर आकर्षित करेंगे। परिस्थितियाँ इनको प्रकट करेंगी और बदले में हमें वही मिलेगा, ऐसे ही समान लोग।
एक दृढ़ या दीर्घकालीन विचार हमें अन्य समरूपी विचार तरंगों के आकर्षण का केंद्र बनाएगा। विचारों की दुनिया में समरूपी विचार एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। जैसा बोओगे वैसा काटोगे। विचारों की दुनिया में चोर चोर मौसेरे भाई होते हैं, या फिर जैसी करनी वैसी भरनी। सही है। यदि कोई व्यक्ति प्रेम से भरा हुआ होता है तो उसे अपने आसपास सिर्फ प्रेम ही प्रेम नजर आता है। इसी तरह घृणा से भरे हुए व्यक्ति को घृणा ही मिलती है। यदि कोई व्यक्ति झगड़े के बारे में सोचता है तो उसका झगड़ा होकर ही रहता है। अतएव व्यक्ति वही पाता है जिसकी वह कामना करता है। यदि कोई व्यक्ति सुबह उठकर चिड़चिड़ा होता है तो नाश्ते से पहले पूरे परिवार को वह उसी भाव से भर देगा। किसी तुनक मिजाज औरत को दिन भर तुनक मिजाजी ही मिलेगी। विचारों का आकर्षण एक गंभीर मुद्दा है। जब आप इस पर सोचना बंद कर देते हैं तो आपको यह एहसास होगा कि इंसान जिस परिवेश के लिए दूसरों को दोष देता है ना, वास्तव में उसके लिए वह खुद ही जिम्मेदार होता है। मेरी जान पहचान के कई लोग हैं जिन्होंने इस नियम को समझा और वे एक सकारात्मक व शांत विचार धारण करते हुए अपने आसपास की विषमताओं से अनभिज्ञ रहते थे। वे तो उस मटके की तरह थे जिसमें से तेल की कुछ बूंदें पानी पर डाल दी गई हों। वे खुद शांत बैठे रहते थे, जबकि उनके आसपास की पानी की बूंदें हिलोरे मारती थीं। इस नियम को समझ लेने के पश्चात मनुष्य अस्थिर विचारों के भरोसे नहीं बैठ सकता। हम भौतिक बल से युग हम भौतिक बल के युग से निकलकर बौद्धिक प्रभुत्व की युग में आ चुके हैं और अब हम बिल्कुल नए और अनजान युग में प्रवेश कर रहे हैं, मनोवैज्ञानिक शक्ति का युग। बाकियों की तरह ऊर्जा के इस क्षेत्र के अपने नियम हैं और उन्हें समझना बेहद ज़रूरी है, वरना हम ना समझ लोगों की तरह बेसिर पैर की कोशिशें करते रह जाएंगे। मैं ऊर्जा के इस नए क्षेत्र के सिद्धांतों को आपको सरल भाषा में समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आप इसका वैसा ही सदुपयोग कर सकें जैसे कि भाप, विद्युत या किसी अन्य रूप का करते हैं। इसी के साथ विचारों की दुनिया में आकर्षण के नियम अध्याय का समापन होता है। दूसरे अध्याय में हम जानेंगे कि विचार तरंगे और उनकी प्रजनन प्रक्रिया क्या है। आशा करती हूँ आपको वीडियो पसंद आ रही होगी। यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर मैं इसी तरह के अच्छे और मूल्यवान कंटेंट आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ। अगले अध्याय में जल्दी ही आप लोगों से मिलूंगी। तब तक स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।